हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Raja Jafri, welcome to the channel. Friends, हमेशा की तरह आज भी हमने ट्राई किया है ये एक इजी एडवांस हेयर स्टाइल जिसको आप कई मेकअप्स के साथ बना सकते हैं। किस तरह से बनाया है देखते हैं, चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं पार्टिंग और सेक्शनिंग। ये देखेंगे आप, फ्रंट की साइड वन इंच के आसपास सेक्शन रखा है मैंने, साइड पार्टिंग रहेगी, वैसे ही राइट साइड में भी रहेगा। और ये जो mid ground to occipital bone के थोड़ा ऊपर रहेगा ये सेक्शन, मिड वाला थोड़ा बड़ा रहेगा। और ये बाकी नीचे वाले सेक्शन को आपको दो पोनी बनाना है, आप देख सकते हैं। और एक डोनट लेके आप उसको बीच वाले एरिया को फिलअप करेंगे, थोड़ा राउंड शेप में बना लेंगे। और बड़े वाले जूड़ा पिन और बॉब पिन के हेल्प से उसको अच्छे से पिन अप कर लेंगे आप सभी तरफ से। और पिन अप करने के बाद ये मिड वाला सेक्शन लेंगे आप और लार्ज वाले जूड़ा पिन के हेल्प से इसको दोनों साइड से रोकेंगे लूज़। और यहाँ पर हम लाइंस क्रिएट करने वाले हैं, नॉर्मल लाइंस बनाएंगे आप यहाँ पर। और आप अगर चाहते हैं तो पफ भी बना सकते हैं वहाँ पर। थोड़े थोड़े गैप के ऊपर आपको लाइंस बनाना है इस तरह से। और इस पे सिक्स नंबर टाफ्ट यूज़ किया है मैंने। वैसे ही दूसरी तरफ भी आप लाइंस बनाएंगे और लाइंस कंप्लीट करने के बाद सारे बालों को इस तरह से होल्ड करेंगे और एक इसी जूड़ा पिन के साथ अभी टेम्परेरीली उसको रोकेंगे। और इतना रोकने के बाद ये डबल रबर बैंड करेंगे आप और दोनों तरफ बॉब पिन लगा देंगे नॉर्मल सिंपली। और दोनों तरफ से इस तरह से आप उसको पिन अप कर लेंगे रबर बैंड के साथ में और थोड़ा सा स्प्रे कर देंगे वहाँ पर और जूड़ा पिन को हटा देंगे। अभी इस पोनी से कुछ बालों को लेंगे आप, जिसके साथ आप इस डार्क डोनट को कवर अप कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा बैक कॉम करेंगे और इस डोनट के ऊपर स्प्रे करने के बाद इवनली फैला देंगे और स्प्रे कर देंगे उसके ऊपर। और नीचे की तरफ ट्वीज करने के बाद आप उसको जूड़ा पिन के साथ और बॉब पिन के साथ पिन अप कर देंगे।
इस तरह से इन एंड्स को आप ले जाकर ऊपर की तरफ फैला देंगे, जहां आपको ज़रूरत लगता है कहीं लाइट है अगर जिस एरिया पर भी, वहां पे उसको फिल कर देंगे। और इन एंड्स को ऊपर की तरफ रख के इनविजिबल पिन के साथ आप उसको रोक देंगे, नीचे की तरफ रख देंगे। और अब इस डेंसिटी को आप three part, three to four part में डिवाइड कर लेंगे। तीन से चार हिस्सों में बांटने के बाद आप इस तरह से उसको पहला वाला सेक्शन आप मिड में रखेंगे, कॉम अच्छे से कर लेंगे और देखेंगे यहाँ पर आप उसको जूड़ा पिन के साथ रोकोगे इस तरह से। और ये देखिए पहला वाला सेक्शन कुछ वजह से छूट गया था। आप यहाँ पे देखेंगे कि किस तरह से हमें ये लाइंस बनाने हैं। वैसा ही आपको ऊपर की तरफ भी बनाना है, शुरू वैसे करना है। आप टेक्निक देखेंगे इस तरह से सभी लाइंस बनेंगी। थोड़ा थोड़ा जिस तरह से हम लाइंस को पुल करते हैं बाहर की तरफ, एक लाइन बनाएंगे आप, बाहर की तरफ पुल करेंगे और जूड़ा पिन के साथ रोक देंगे। थोड़ा थोड़ा शेप देंगे, बाहर की तरफ पुल करेंगे और स्प्रे के साथ उसको फिनिशिंग देने के बाद आप जूड़ा पिन के साथ रोकते जाएंगे। चार से पाँच लाइंस आप इसमें बना सकते हैं और डिपेंड करता है आपके ऊपर, उससे ज़्यादा भी बना सकते हैं, कम भी बना सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, जितनी भी आपके पास थिकनेस है उसी के अकॉर्डिंगली आपको ये लाइंस बनाने होंगे। बालों को आप क्रिम्पिंग के साथ थोड़ा प्रिपेयर कर सकते हैं। एक सॉफ्ट क्रिम्पिंग करेंगे, बहुत ज़्यादा डीप नहीं। बीच बीच में आपको ये जूड़ा पिन के साथ उसको थोड़ा शार्प बनाना होगा, होल्ड कराना होगा इस तरह से। सभी पिन्स के ऊपर स्प्रे करते रहेंगे आप। ये आप देख सकते हैं, सभी तरफ स्प्रे कर देंगे अच्छे से। अब आप ये नीचे की तरफ एक और जूड़ा पिन के साथ पिन अप करेंगे और वैसे ही बाहर की तरफ पुल करेंगे। अभी नीचे जैसे कि डेंसिटी कम हो जाएगी तो आप वहाँ पर कम लाइंस भी बना सकते हैं। उसमें अगर आपके पास थिकनेस नहीं है तो आप उसको थोड़ा कम लाइंस भी बना सकते हैं, बट ऊपर की तरफ जहाँ जहाँ आपको थिकनेस ठीक ठाक मिलती है तो आप थोड़ी ज़्यादा लाइंस बना सकते हैं।
ये आप देखेंगे। वैसे ही आपको ये एक पूरा लाइंस के साथ एक चेक बनाना होगा। अभी थ्री टू फोर लाइंस आप ऐसे वर्टिकल रखेंगे और टू लाइंस आपको हॉरिजॉन्टली रखनी होंगी। ये देखेंगे आप, इसको अच्छे से ध्यान से देखेंगे, सीखेंगे तो वैसे ही देखिए सभी लाइंस को आपको ऐसे बनाना है। मैंने फोर लाइंस बनाए हैं, एक राइट साइड में थोड़ी छोटी लाइंस बनाई मैंने। और अब हम सबसे पहले लेंगे जो हमारा राइट साइड वाली पोनी बनाई थी हमने, उसके साथ ये उसी जॉइंट के ऊपर पिनअप करेंगे आप जहां पर आपने पहले वाली पिन लगाई थी दो ब्लॉक्स के बीच में। और अभी आप फिर वहीं पे वैसे ही लाइंस बनाएंगे जिस तरह से अभी तक आप बनाते आए हैं। ठीक है, ये आप देख सकते हैं। और वैसे वैसे ही जहाँ जहाँ बीच बीच में ये गैप्स हैं, ये देखिए इसी तरह आपको सारा पूरा का पूरा फिलअप करना होगा। और इन एंड्स को आप साइड में पिन अप कर देंगे। यहाँ पे एक जुड़ा पिन या इनविजिबल पिन लगा सकते हैं आप और उन एंड्स को हाइड करा देंगे। अब हम लेफ्ट साइड वाला सेक्शन लेंगे और ये बीच वाले पार्ट को कवर अप करेंगे। जहाँ जहाँ भी अभी हमें गैप्स मिलेंगे वहीं वहीं पे उसको फिलअप करते चले जाएंगे। ये देखिए इस तरह से, तो ये पूरा एक लाइंस के साथ चेक बन जाएगा। ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको। और ये हमारा लास्ट सेक्शन है। यहाँ पर हम थ्री लाइंस बना रहे हैं क्योंकि हमारे पास बहुत ज़्यादा जगह भी नहीं है वहाँ पर और डेंसिटी भी नहीं है। तो ये हमें हमें जितना डेंसिटी चाहिए थी उतना है और हम उसको फिनिश करेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से आने वाला है लुक। और फ्रंट साइड आते हैं तो हम उसको एक बॉक्स सेक्शन लेंगे और ये कार्विंग टेक्निक के साथ इस तरह से आप उसको थोड़ा सेट करेंगे, कर्व देंगे और थोड़ा थोड़ा बाहर की तरफ पुल करेंगे। जिस तरह से हम थ्री डी लोबन के साथ फ्रंट सेट करते हैं, कुछ पार्ट आपको इस तरह से करना होगा नॉर्मल, ये पहला वाला सेक्शन। और ये बैक से भी इसको थोड़ा थोड़ा जिस तरह से हमने आगे की तरफ पुल किया वैसे ही वहाँ पर आ, उसके बैक पार्ट के ऊपर भी वैसे ही पुल करेंगे, आप देख रहे हैं। और इस तरह से उसको थोड़ा डाउन करेंगे आगे की तरफ और ड्राई हो जाने के बाद उसको थोड़ा सा एक बार और पीछे की तरफ से पुल करेंगे। देखेंगे आप कैसा शेप आ रहा है। और स्प्रे करने के बाद उसको फिनिशिंग देंगे और जूड़ा पिन के साथ पिन अप कर देंगे।
नीचे की तरफ यहाँ पे भी एक थोड़ा सा कर्व देंगे हम उसको, और ये हमने भी उसको रोक दिया है। नीचे वाले सेक्शन को लेंगे आप, उसको थोड़ा सा पुल करने के बाद यहाँ पर भी आपको कुछ लाइंस प्ले करने होंगे। थोड़ा थोड़ा सा एक स्ट्रक्चर तैयार करने के बाद आप जूड़ा पिन के साथ उसको रोकते चले जाएंगे और स्प्रे कर देंगे। ये देखिए इस तरह से आप लाइंस बनाएंगे, स्प्रे कर देंगे और यहाँ पर इसको जूड़ा पिन के साथ रोकेंगे आप, अच्छे से पिन अप कर देंगे। आगे बढ़ते हैं। इन एंड्स को ट्वीज कर देने के बाद आपको सिर्फ हाइड करना है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना है क्योंकि हमें अभी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है नहीं। बस इन सभी एंड्स को आप हाइड करा देंगे नॉर्मल इस तरह से। देखेंगे आप इस तरह से आप उसको हाइड कर देंगे। आते हैं लेफ्ट साइड, ये ट्वीज करेंगे थोड़ा सा और ऊपर वाले पार्ट को जैसा कि हमने राइट साइड में कर्व दिया है ऊपर की तरफ थोड़ा पुल करने के बाद उसी फैमिली का हम लेफ्ट साइड में भी बनाएंगे और थोड़ा थोड़ा सा पुल करने के बाद स्प्रे करते जाएंगे, फिनिशिंग देंगे। उस सेक्शन के पीछे की तरफ से भी आपको थोड़ा थोड़ा सा वैसे ही पुल करना होगा, एक लाइन बैक साइड में भी बनानी होगी। ये आप देख रहे हैं, देखिए पीछे की तरफ भी थोड़ा थोड़ा सा पुल करेंगे और स्प्रे कर देने के बाद फिनिशिंग देंगे और आगे बढ़ते हैं। उसको भी जैसा कि हमने राइट साइड में किया है, नीचे की तरफ वाला पार्ट पुल करेंगे नीचे की तरफ को और वहाँ पर भी आपको लाइंस बनाने हैं। वैसे ही जूड़ा पिन के हेल्प से रोकेंगे उनको और ये लाइंस बना लेने के बाद आप वैसे ही जैसा कि जूड़ा पिन के साथ हमने पहले वाले सेक्शन को टक किया था, इसको भी वैसे ही हाइड करा देंगे, ठीक है ना। अभी हम इसको एक्सरसाइज करेंगे बीड्स के साथ और एक बड़ा बंच भी लगा देंगे ऊपर की तरफ, ये आप देख सकते हैं। इस तरह से आपको इसको एक्सरसाइज करना होगा। इसको आप क्रिश्चियन ब्राइड के साथ भी बना सकते हैं, पार्टी मेकअप के साथ भी दे सकते हैं।
सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का स्टाइल। आपको ये स्टाइल कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक और नए स्टाइल के साथ। तब तक अपना यूं ख्याल रखिए, खुश रहिए, प्रैक्टिस कीजिए। Thank you so much, thanks for watching.